Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे sittanavasal के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जरा देखते हैं sittanavasal आखिर न्यूज़ में क्यों है। देखिए, Recently the Hindu में sittanavasal से रिलेटेड एक आर्टिकल छपा था जिसमें कहा गया था कि जितने भी वहाँ पे आर्ट फॉर्म हैं, जितने भी केव वगैरह हैं, वो लगभग अक्रॉस डैमेज होते चले जा रहे हैं। और उसके पीछे का जो सबसे बड़ा कारण बताया गया था कि ईजिली Public Access वहाँ पर है, कोई भी पर्सन वहाँ जा सकता है, उसे टच कर सकता है। कहने के लिए वो एएसआई के अंडर में है, बट ऐसा हो नहीं रहा है, उसकी जो सुरक्षा होनी चाहिए थी वो नहीं हो पा रही है, इसके कारण वो धीरे धीरे डैमेज होता चला जा रहा है। तो देखिए, हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, sittanavasal के विषय में सारी बातों को समझना। आखिर sittanavasal क्यों न्यूज में है तो हमने डिस्कस कर लिया, बट sittanavasal की हिस्ट्री क्या है उससे रिलेटेड, क्योंकि हमारे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकते हैं, आर्ट एंड कल्चर सेक्शन से रिलेटेड है ये, इसलिए इस वीडियो में हम sittanavasal से रिलेटेड सारी बातों को डिस्कस करेंगे, समझेंगे उसकी हिस्ट्री के बारे में, आखिर वो कौन से टाइम से जुड़ा हुआ है और इससे रिलेटेड क्या क्या फैक्ट हैं जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, उन सारी बातों को डिस्कस करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जरा हम sittanavasal के विषय में समझते हैं। देखिए, sittanavasal के पहले वर्ड की मीनिंग के विषय में समझते हैं। देखिए, अगर sittanavasal के वर्ड की मीनिंग के विषय में समझिए तो इसे जैन मॉन्क हाउस कहा जाता है। एक्चुअल मीनिंग, जो लिटरल मीनिंग है इसका है, जितने भी जैन मॉन्क वगैरह हैं उनके हाउस से जोड़ा जाता है। मीन्स जितने भी जैन ऋषि मुनि हैं उनके घरों को sittanavasal कहा जाता है। और इसके लोकेशन की बात करें तो ये तमिलनाडु के pudukkottai डिस्ट्रिक्ट में है। pudukkottai डिस्ट्रिक्ट कावेरी रिवर के बैंक पे है। यहाँ पर एक पॉइंट हम याद रखेंगे क्योंकि कभी-कभी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन से रिवर के बैंक पे है, तो ये कावेरी रिवर के बैंक पर है, ये भी हम इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। और इसे देखिए, जितने भी जैन इन्फ्लुएंसर थे उन कहा जाता है कि अप्रॉक्स थाउजेंड ईयर्स तक यहाँ पर इनका इन्फ्लुएंस रहा है। मीन्स एक बहुत बड़ा सेंटर रहा है जैन रिलीजन का, इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो अब बात करते हैं जरा कि इसे फाउंड किसने किया। देखिए, अगर फाउंड करने की बात करें तो सबसे पहले फाउंड किया था इसे 1934 में एक फ्रांसीसी हिस्टोरियन थे जिनका नाम था दुर्विल, उन्होंने ये फाउंड किया था। बट अगर इंडियन की बात करें तो फर्स्ट टाइम किस इंडियन ने इसकी डिस्कशन की या चर्चा की तो इनका नाम था T A Gopinath. T A Gopinath ने ही फर्स्ट टाइम एक आर्टिकल लिखा था जिसमें sittanavasal के विषय में बताया था और उनका कहना था कि sittanavasal जितने भी जैन रिलीजन है उसका ओल्डेस्ट जितना आर्ट फॉर्म है यहीं पे देखने को मिलता है। और साथ ही साथ ये भी कहा गया है कि यहाँ पर पांड्यन जो डायनेस्टी थी उस टाइम की पेंटिंग देखने को मिलती है। देखिए, इससे रिलेटेड एक कॉन्सेप्ट क्या है, बहुत सारे जो हिस्टोरियन हैं इसे पल्लव डायनेस्टी के टाइम बाउंड से जोड़ते हैं, कितने लोग इसे पांड्या की डायनेस्टी से जोड़ते हैं, बट एक्चुअल जो अभी तक जो माना गया है, ये कहा गया है कि पांड्या डायनेस्टी के टाइम का है, 700 से 900 टाइम के बीच का है। तो ये इंपॉर्टेंट हम याद रखेंगे यहाँ पर। अब बात करते हैं जरा sittanavasal से रिलेटेड जो पेंटिंग वगैरह की बातें की गई हैं, क्योंकि पेंटिंग यहाँ की बहुत फेमस है। देखिए, यहाँ पर जितनी पेंटिंग वगैरह की गई है ये सारी की सारी पेंटिंग, मैक्सिमम पेंटिंग अगर हम बात करें तो जैन रिलीजन से जुड़ी हुई हैं। यहाँ कहा जाता है कि यहाँ पर ओल्डेस्ट जितना भी आर्ट फॉर्म है जैन रिलीजन का, यहीं पे देखने को मिलता है आपको sittanavasal में ही, तमिलनाडु में ही। और यहाँ पे जो पेंटिंग यूज की गई है, जो टेक्निक यूज किया गया है, इसको कहा गया है फ्रेस्को सिक्को। ये फ्रेस्को सिक्को क्या है जरा इसको समझ लेते हैं। देखिए फ्रेस्को सिक्को ऐसा आर्ट फॉर्म होता है जिसमें अगर किसी वॉल पे अगर पेंट करना हो, यहाँ पे ऑलरेडी हाल फिलहाल में प्लास्टर हुआ, मीन्स जो वेट प्लास्टर होता है उसके ऊपर ही वो पेंटिंग कर दी जाती है, तो वो पेंटिंग लॉन्ग टर्म तक ड्यूरेशन में रहती है। इस कारण ही आज आप देख रहे हैं कभी भी हमारे सामने है ये। और यहाँ पे जितनी पेंटिंग वगैरह होती हैं, इसमें मैक्सिमम पेंटिंग जो होती है वो सीलिंग पे होती है, छतों पे होती है, या फिर वहाँ पे जो पिलर वगैरह है, स्तंभ वगैरह है, वहाँ पर इनकी पेंटिंग देखने को मिलती है। और यहाँ पर जितने भी पेंट यूज किए जाते हैं मैक्सिमम नेचुरल कलर होते थे उस टाइम, समझ सकते हैं नेचुरल कलर होना नॉर्मल सी बात है। तो ये सारे पेंट होते थे प्लांट से मिलते थे या जो मिनरल वगैरह थे उनसे मिलते थे, उन्हीं को यूज करके यहाँ पर पेंटिंग की जाती थी। तो ये पॉइंट हम याद रखेंगे। और देखिए यहाँ पर ऐसा नहीं कि सिर्फ जैन रिलीजन से रिलेटेड ही पेंटिंग मिली हुई है। देखिए जो हिंदू माइथोलॉजी है जिसमें अर्धनारीश्वर का कॉन्सेप्ट बताया गया है, उसकी पेंटिंग भी यहाँ देखने को मिली है। और यहाँ पर एक गर्दन फुलाए हुए मोर का पेंटिंग देखने को मिला है, जो बहुत अक्सर बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा भी गया है कि आखिर ये कहाँ मिला है, तो ये sittanavasal मिला है, ये पॉइंट हम याद रखेंगे। तो अब बात करते हैं जरा यहाँ पे रिलेटेड जो इंस्क्रिप्शन वगैरह मिले हैं उसको जरा समझते हैं। देखिए देखिए अगर इंस्क्रिप्शन की बात करें तो यहाँ पर sittanavasal में दो तरह के इंस्क्रिप्शन देखने को मिली है, एक है ब्राह्मी और दूसरा है बताए जुत्थू। ये है ब्राह्मी, ये है बताए जुत्थू। यहाँ पर यही इंस्क्रिप्शन मिला है, इससे रिलेटेड यहाँ पर जितनी भी हिस्ट्री वगैरह है इन्हीं से मिली हुई है और इन्हीं को रीड करके वहाँ पे सारी डिटेल्स में बताई गई है, जितने भी हिस्टोरियन वगैरह रहे उन लोगों ने डिटेल में यहाँ से बताया गया है। तो ओवरऑल समझिए जो sittanavasal है वो जैन इन्फ्लुएंसर का है, अक्रॉस थाउजेंड ईयर से ज़्यादा यहाँ पर एक बड़ा एरिया कवर करके रहा है sittanavasal में, और वहीं पे उनका पूरा का पूरा सेंटर था। तो हमारे लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, कभी हो सकता है इससे रिलेटेड एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ लिए जाएँ, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है डिस्कस करना। तो होप आपको sittanavasal से रिलेटेड सारी बातें समझ में आई होंगी। Thanks for watching.